नमस्कार साथियों, the nursing academy YouTube channel पर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, एक बार पुनः मैं आप लोगों को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आप लोगों का नया वर्ष 2024 आप लोगों के लिए सुखद हो, अच्छी खुशखबरी लेकर आए, जो विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं या जिनका फाइनल ईयर का एग्ज़ाम है उनको उनके अनुरूप अच्छे नंबर मिले। इसी दुआओं के साथ चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज का दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है आप देख सकते हैं, Tata Memorial Centre, Tata Memorial Hospital Parel Mumbai के द्वारा ये नोटिफाई किया गया है। अगर हम बात करें टाटा मेमोरियल की तो यह एक ऑटोनोमस बॉडी है भारत सरकार के डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी का। तो आइए हम जो स्टाफ नर्स से रिलेटेड जो पोस्ट इन्होंने पब्लिश किया है, रिलीज़ किया है, नोटिफाई किया है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं notification number T M C oblique A D oblique one four six oblique two thousand twenty three. तो इसका मतलब यह है कि यह टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की वैकेंसी है जो ट्वेंटी फोर में ये फुलफिल करेंगे। और डेट देख सकते हैं उन्नीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को ये पब्लिश किया गया है। आइए हम डायरेक्ट चलते हैं आप लोगों को। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे पोस्ट इन्होंने पब्लिश किया है। यहाँ पे मेडिकल अफसर, ई, तमाम तरह के पोस्ट हैं। तो हम आप लोगों को डायरेक्ट ले चलते हैं स्टाफ नर्स पोस्ट के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीरियल नंबर 21, 21 जो सीरियल नंबर है आप यहाँ पर देखिए नर्सिंग सुपरिटेंडेंट ग्रेड वन, इसमें दो पोस्ट है टोटल ऑल ओवर India, जिसमें से एक पोस्ट पंजाब के लिए है, H B C H R C Punjab के लिए, और दूसरा post H B C H R C Vizag के लिए है। अगर हम साथियों पे स्केल की बात करें तो यह लेवल इलेवन का पोस्ट है, जो सिक्स पे कमीशन के हिसाब से देखें तो पे बैंड थ्री, जिसका बेसिक पंद्रह हजार छः सौ से लेकर उनतालीस हजार सौ रुपये और ग्रेड पे छाछठ सौ, जो सिक्स पे कमीशन में ग्रेड पे सिस्टम था, mean six thousand six thousand six hundred grade pay के अंतर्गत। और अभी जो सेवन पे कमीशन है उसके हिसाब से लेवल इलेवन का पोस्ट है। अगर हम बेसिक की बात करें तो आपको पे मैट्रिक्स में जो आपका बेसिक होगा वो sixty six thousand seven hundred होगा, लेवल इलेवन में सेल वन प्लस उसके अलावा ये आपका बेसिक हो गया। इसके अलावा जो भी अलाउंसेज हैं, अलाउंसेज का मतलब आपका डियरनेस अलाउंस हो गया है, टीए हो गया, ट्रांसपोर्ट अलाउंस हो गया, एचआरए हो गया, और जो अलाउंसेज सिटी अलाउंस है अगर वहाँ पे एप्लीकेबल है तो वो आपको मिलेगा। अगर अपर एज की बात करें तो नौ एक दो हज़ार चौबीस को ये कट ऑफ डेट है साथियों। इस डेट में आपका मैक्सिमम ट्वेंटी फोर्टी फाइव ईयर्स होना चाहिए। इसके अलावा <clears throat> जो गवर्नमेंट का प्रोसीजर है एज रिलैक्सेशन का एज पर कैटेगरी वो दे होगा, इट विल बी अप्लीकेबल। आइए हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके लिए क्या मिनिमम चाहिए, एमएससी नर्सिंग होना चाहिए with 12 year experience, out of which 8 years should be teaching administrative experience including minimum of 4 years in nursing administration. मतलब मिनिमम आपके पास एमएससी नर्सिंग होना चाहिए, उसके साथ 12 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जिसमें से 8 साल आपका टीचिंग में होना चाहिए एज ए नर्सिंग ट्यूटर या असिस्टेंट प्रोफेसर लेक्चरर के रूप में, या एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस होना चाहिए जिसमें से 4 साल आप नर्सिंग एडमिनिस्ट्रेशन का आप रोल प्ले किए हो, उसमें नर्सिंग अफसर के ये नर्सिंग के बड़े पोस्ट पर आप एज ए एडमिनिस्ट्रेटिव अफसर आप काम किए हो। पीएचडी नर्सिंग इज डिजायरेबल, अगर आपने पीएचडी किया है नर्सिंग में तो उसको प्रायोरिटी दिया जाएगा। Qualification must be from recognise university, जो आपने क्वालिफिकेशन आपने लिया है वह मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से होना चाहिए, इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, कॉलेज से होना चाहिए। Clinical experience will be added advantage, और उसके अलावा अगर आपके पास क्लिनिकल एक्सपीरियंस है तो वह उससे आपको वेटेज दिया जाएगा। अगर लोकेशन की बात करें तो लोकेशन हमने पहले ही बता दिया कि एक पोस्ट पंजाब के लिए है, दूसरा पोस्ट वाइजैग के लिए है, Homi Bhabha cancer hospital and research centre Vizag. आइए, यह पहला पोस्ट था जो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट का था, ग्रेड 1। इसके बाद सीरियल नंबर 22 में आप देख सकते हैं नर्सिंग नर्स बी, बी का मतलब ग्रेड बी। इसमें साथियों 2 यूआर के लिए है, 4 ओबीसी के लिए है, 4 एससी के लिए है, 2 एसटी के लिए और 2 ईडब्ल्यूएस के लिए है। ये कैटेगरी वाइज टोटल इन्होंने दिखाया है। आइए हम बात करते हैं आपका पेमेंट का। तो यह पे लेवल 8 का पोस्ट है। अगर ग्रेड पे सिस्टम के हिसाब से देखें तो 4800 ग्रेड पे के अंतर्गत आता है और आपका जो बेसिक रहेगा इसमें 47,600 ये बेसिक रहेगा जो लेवल 8 सेल 1 के अंतर्गत है, प्लस जो अलाउंसेज मैंने आपको अभी बताया वो अलाउंसेज अप्लीकेबल है। अगर मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो 1 जनवरी 2024 को आपका 35 इयर्स होना चाहिए। उसके अलावा अगर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको नियमानुसार आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। आइए इसमें क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की हम बात करें तो आपके पास जीएनएम होना चाहिए, प्लस डिप्लोमा होना चाहिए ऑन्कोलॉजी नर्सिंग में, या बीएससी नर्सिंग और post BS post basic BSc nursing होना चाहिए with 6 years clinical experience in 100 bedded hospital. आपके पास जीएनएम होना चाहिए, जीएनएम के साथ आपका डिप्लोमा होना चाहिए ऑन्कोलॉजी नर्सिंग में, या आप अगर बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग किए हैं तो उसके साथ 6 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जो कि 100 बेड के हॉस्पिटल में होना चाहिए। ये दोनों लोगों के लिए एक्सपीरियंस लागू होता है।
Qualification must be from recognise university, same मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय, इंस्टीट्यूट या कॉलेज से होना चाहिए। Candidates should be eligible to registered with Indian National Council या स्टेट नर्सिंग काउंसिल। आप किस, किसी स्टेट नर्सिंग काउंसिल या इंडियन नर्सिंग काउंसिल के अंतर्गत पंजीकृत होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए। Hepatitis B vaccination will be to be completed, hepatitis B का वैक्सीन लगा होना चाहिए। Clinical experience before post basic BSc shall also be considered. अगर पोस्ट बेसिक बीएससी के पहले आपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस जो रखा है, अगर किया है, तो उसको भी आपका कंसीडर किया जाएगा। Preference will be given to the candidates with administrative experience. अगर आप क्लिनिकल के साथ साथ जो duties normal as a staff nurse या नर्सिंग अफसर करते हैं, उसके साथ साथ आपका नर्सिंग एडमिनिस्ट्रेशन में कोई एक्सपीरियंस है, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन कोर्स किए हैं या ऑन्कोलॉजी में एक्सपीरियंस है, तो आपको वरीयता दी जाएगी at the time of selection. जो आपका जॉब लोकेशन है Homi Bhabha cancer hospital and research centre centre Mullanpur Punjab में। यह टोटल पोस्ट पंजाब के लिए है। साथियों, इसके पहले मैं कई सारे आप लोगों को वीडियो TMC का मैंने उपलब्ध कराया। इसमें एक चीज़ देखा गया है कि TMC में जो भी वैकेंसियाँ आती हैं उसमें इन ये मैंडेटरी करते हैं कि आप आपका हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन लगा होना चाहिए। आइए, ये दूसरा पोस्ट था। तीसरे पोस्ट के बारे में हम बात करते हैं। तीसरा आप देख सकते हैं यहाँ पे nurse C, nurse grade C, इसमें दो यूआर के लिए, एक ओबीसी के लिए, एक एससी के लिए, एक ईडब्ल्यूएस के लिए। ये कैटेगरी वाइज हो गया। या अगर हम पेमेंट की बात करें तो लेवल नाइन का पोस्ट है और ग्रेड पे के सिस्टम से बात करें तो चौवन सौ ग्रेड पे के अंतर्गत मीन्स क्लास वन अफसर का पोस्ट है। चौवन सौ ग्रेड पे में क्लास वन नहीं, ये ग्रुप बी में ही आएगा। ग्रुप ए तो लेवल टेन से स्टार्ट होता है, ग्रुप बी का क्लास ग्रुप बी में ये आएगा। अगर हम पे लेवल की बात करें, पे मैट्रिक्स, तो आपका बेसिक होगा fifty three thousand hundred rupees, जो लेवल नाइन सेल वन के अंतर्गत आएगा। और जो भी अलाउंसेज मैंने अभी बताया आप लोगों को, वह अलाउंसेज आप लोगों के ऊपर भी लागू होता है। अगर एज लिमिट की बात करें तो एक जनवरी 2024 तक आपका 40 ईयर्स होना चाहिए मैक्सिमम, ये जनरल कैंडिडेट्स के लिए। इसके अलावा जो कैटेगरी वाइज कैंडिडेट्स हैं उनको एज पर गवर्नमेंट रिलैक्सेशन मिलेगा। क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की बात करें तो आपका वहीं जीएनएम होना चाहिए, उसके साथ साथ डिप्लोमा इन ऑन्कोलॉजी नर्सिंग होना चाहिए या बीएससी नर्सिंग प्लस या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग होना चाहिए, जो कि मान्यता प्रता मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से होना चाहिए, इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, कॉलेज से होना चाहिए। आपका मिनिमम बारह साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो सौ बेड के हॉस्पिटल में होना चाहिए। कैंडिडेट जो है इंडियन नर्सिंग काउंसिल और स्टेट नर्सिंग काउंसिल के अंतर्गत पंजीकृत होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए। हेपेटाइटिस बी वैक्सीनेशन आपका लगा होना चाहिए। क्लिनिकल एक्सपीरियंस जो आपका पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के पहले अगर आप किए हैं तो उसको भी तवज्जो दिया जाएगा, कंसिडर किया जाएगा।
प्रेफरेंस उन कैंडिडेट्स को दिया जाएगा जिनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस है, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स किया है या ऑन्कोलॉजी एक्सपीरियंस है। अगर हम इसका बात करें तो सेम लोकेशन है, Homi Bhabha cancer hospital and research centre, Mullanpur, Punjab. तो यह आप देख सकते हैं, ये तीन पोस्ट आए हैं। तीनों के बारे में हमने पूरा डिटेल्स आपको बता दिया, कितने कितने पोस्ट हैं, क्या लोकेशन है, सैलरी क्या होगा और आपका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस क्या होगा। ये बेसिक चीज़ें होती हैं जो आपका जानना जरूरी है। अगर ये आप क्वालिफाई करते हैं, ये चीज़ें आपके पास हैं, तो आप निश्चित रूप से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथियों, कुछ इन्होंने टर्म्स कंडीशन दिया है, मेन मेन टर्म्स कंडीशन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन का, जो कट ऑफ डेट था मैंने एज का बताया वो 9 जनवरी 2024, तो सेम डेट है। Last date for the application 9 जनवरी 2024 शाम के साढ़े पाँच बजे तक इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से आप जमा कर सकते हैं। आ, आपको जो फॉर्म जमा करना है वो ऑनलाइन माध्यम से ही करना है, अदर माध्यम से आपका फॉर्म नहीं कंसिडर किया जाएगा। और जब आप ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म जमा करेंगे तो उसके साथ क्या क्या करना है आपको, देखिए यहाँ पे दिया, candidates will have to upload required documents mentioned in the form at the time of filling the online application. आप ऑनलाइन एप्लीकेशन में जो डाटा देंगे उसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है। कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो बता देता हूँ मैं। आपका जो है, जब आप अप्लाई करेंगे आपका स्क्रीनिंग होगा और उसके बाद आपको इंटरव्यू, रिटन रिटन एग्जाम या test skill on the basis of information जो आप दिए हैं उसी के बिहाफ पर आपको किया जाएगा, जो भी एप्लीकेबल होगा। Incomplete and online non submission application will be summarily rejected. अगर इनकम्प्लीट एप्लीकेशन है या तो ऑफलाइन आप भेज रहे हैं तो उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा। आपको जब भी इंटरव्यू के लिए, रिटन एग्जाम के लिए, स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है तो उस समय आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि आपको पूरे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, उसके साथ एक सेट जीरोक्स कॉपी आपको लेकर जाना है वहाँ पर, जब भी आपको जहाँ भी वेन्यू, जिस डेट जिस टाइम में बुलाया जाता है। Failing with such applicants will not be allowed to appear. अगर यह लेकर नहीं जाते हैं, लेकर नहीं जाते हैं तो आपको वहाँ पर अलाउ नहीं किया जाएगा। अगर डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को पता है कि आपका टेंथ का जो सर्टिफिकेट होता है उसके उसमें जो रहता है उसी को मान्यता दिया जाता है और उसी से आपका वेरिफिकेशन होता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपका मार्कशीट, पासिंग सर्टिफिकेट और फाइनल एग्जामिनेशन ये होना चाहिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, दो प्रकार का एक्सपीरियंस है, पोस्ट एक्सपीरियंस है तो experience certificate indicating the date of joining and relieving. तो अगर आप कहीं जॉब कर रहे थे और अभी नहीं कर रहे हैं, करंट में अनएम्प्लॉयड हैं, तो आपके पास जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना होगा उसमें ध्यान दीजिएगा कि कितना पीरियड का है, मीन्स कब ज्वाइन किए थे और कब कब रिलीव हुए थे, ये चीज़ होना चाहिए। करेंट एम्प्लॉयर हैं तो आपका अपॉइंटमेंट लेटर होना चाहिए, लास्ट पे स्लिप होना चाहिए, आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए, ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट, वैलिड फॉर्म में होना चाहिए, भारत सरकार द्वारा जो मान्यता प्राप्त है। Caste certificate in case of S T, non creamy layer certificate in case of OBC candidates is mandatory. Formats are uploaded on TMC website पर अपलोड है, तो जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो आप लोग फॉर्मेट में ले जाइएगा। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए भी है, वैलिड इनकम सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए जो प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट है भारत सरकार का। उसी प्रकार से पीडब्ल्यूबीडी का सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए। थ्रू प्रॉपर चैनल जो कैंडिडेट्स अभी कहीं पे सर्विंग कर रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट या पीएसयू में, उनको जो अपना फॉर्म है थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई करना है। थ्रू प्रॉपर चैनल का मतलब ये हुआ आप अप्लाई करके एनओसी ले लीजिए, और एनओसी जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो गया, इंटरव्यू रिटन टेस्ट के समय आपको प्रोड्यूस करना है। ये हो गया। कुछ चीज़ें एक दो पॉइंट और है साथियों, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए एज एंड एक्सपीरियंस जो आपका काउंट होगा वह कट ऑफ डेट है 9 जनवरी 2024, इसी के भी यहाँ पर आपका कंसिडर होगा। अगर आपके पास इससे संबंधित कोई क्वेरी है तो इन्होंने एचआर का, ह्यूमन रिसोर्स का इन्होंने मेल आईडी दे रखा है, आप यहाँ पर मेल करके अपनी क्वेरी को रीच कर सकते हैं। कोई भी फ़ोन कॉल को इंटरटेन नहीं किया जाएगा। एज रिलैक्सेशन की जो बात है तो वहीं सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है नियम, 5 साल का एस सी एस टी के लिए है, 3 साल का ओबीसी के लिए, 10 साल का पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए है। Additional 5 years in case of S C S T and 3 years in case of OBC. अगर पीडब्ल्यूबीडी में अगर कोई ओबीसी का है तो उसको 13 साल का होगा, एस सी एस टी के लिए 15 ईयर्स का होगा। एक्स सर्विसमैन के लिए भी है 3 साल का length of service in arm forces plus 3 years, आपका जितना सर्विस की है उसके अलावा 3 साल का एडिशनल दिया जाएगा। और एडिशनल रिलैक्सेशन दिया जाएगा S C S T O B C के, uh, के लिए जो भारत सरकार के गाइडलाइंस के हिसाब से है। If the post is only for unreserved category, अगर यूआर में आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको उसमें कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा। जो TMC एम्प्लाई है उनको 5 इयर्स का दिया जाएगा। इसके अलावा आप देखिए एप्लीकेशन फ़ी की हम बात करें तो 300 एप्लीकेशन फ़ी है ऑनलाइन, जो माध्यम से आपको ऑनलाइन पेमेंट गेटवे के माध्यम से आपको जमा करना है, जो कैसे करेंगे डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के माध्यम से। फ़ी किसको एग्जेम्प्टेड है, S C S T female candidates और पर्सन पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए, और एक्स सर्विसमैन जो फर्स्ट टाइम अप्लाई करना है सिविल पोस्ट के लिए आफ्टर सर्विंग द रैंक, मतलब आर्मी या एयरफोर्स नेवी में आप डिफेंस में सर्विस करने के बाद फर्स्ट टाइम आप TMC में अप्लाई कर रहे हैं तो आप लोगों को फी नहीं पे करना है, आपसे फी, आप फी एग्जेम्प्टेड हैं। The application fee will not be refunded in any case. एक बार आपने पेमेंट कर दिया उसके बाद आपका रिफंड नहीं होगा, अर्थात नॉन रिफंडेबल फी है। आपको दोस्तों कोई भी कैंडिडेट है कहीं भी ज्वाइन करता है, चाहे गवर्नमेंट का है, चाहे पीएसयू है, चाहे अंडरटेकिंग है, गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट का है, कोई भी जब सिलेक्शन होता है तो सबसे पहले उसके मन में जिज्ञासा होता है कि उसको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो इन्होंने यहाँ पर बेनिफिट्स को स्पेशली मेंशन किया है। तो देखिए, आपका जो बेसिक होगा, सैलरी होगा, वो तो आपका मूलभूत अधिकार है। उसके अलावा इन एडिशन टू पे, उसके अलावा अदर अलाउंसेज जैसे डीए हो गया, DLS, DNS allowance, HRA, house rent allowance, TA, travelling allowance, ET, ETC will be admissible as per the prevailing rules of TMC. TMC के नियमानुसार आपको दे होगा। ट्रेनिंग और डेवलपमेंट आपका समय समय पर आपको प्रशिक्षण के लिए, वर्कशॉप के लिए, मेडिकल मीटिंग्स के लिए, कॉन्फ्रेंस के लिए India में भी और बाहर भी आपको भेजा जाएगा फाइनेंशियल सपोर्ट के साथ। मेडिकल फैसिलिटी TMC रूल्स के साथ आपको मिलेगा। अकोमोडेशन फैसिलिटी अगर अवेलेबल है तो आपको दिया जाएगा, नहीं अवेलेबल है तो आपको एचआरए दिया जाएगा। Retirement benefits as per new pension scheme आपको रिटायरमेंट बेनिफिट पूरा दिया जाएगा जो गवर्नमेंट ऑफ India के रूल्स हैं। आशा करता हूँ साथियों हमारा ये video आपको पसंद आया होगा। आ, मुझे आ, लगता है कि मेरा video ये थोड़ा सा लेंदी हो गया, लेकिन आप लोगों को मैं प्रयास किया हूँ कि पूरा आपको ए टू जेड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है मैं आप लोगों को समझा सकूँ। अगर हमारा video या इन्फॉर्मेशन जो इस video के माध्यम से मैं आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं आपको अच्छा लगा, पसंद आया, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर जेन्युइन नोटिफिकेशन आप तक आसानी तक पहुंचते रहें। Thank you.